नमस्कार आपका अपना चैनल आर्वी नई कहानिया में फिर से एक बार स्वागत है, आज हम सुनेगे करवा चौथ की व्रत का था। बहुत समय पहले की बात है, एक साहुकार के साथ बेटे और उनकी एक बहन करवा थी। सभी सातों भाई अपनी बहन से बहुत प्यार करते थे, यहां तक की वे पहले उसे खाना खिलाते और बाद में स्वयम खाते थे, एक बार उनकी बहन ससुराल से माई के आई हुई थी, शाम को भाई जब अपना व्यापार व्यवसाय बंद कर घर आये तो देखा उनकी बहन ब इरजल व्रत है और वह खाना सिर्फ चंद्रमा को देखकर उसे अर्ग्य देकर ही खा सकती है, चून की चंद्रमा अभी तक नहीं निकला है, इसलिए वह भूख प्यास से व्याकुल हो उठी है, सबसे छोटे भाई को अपनी बहन की हालत देखी नहीं जाती और वह दूर प अपनी बहन को बताता है कि चांद निकलाया है, तुम उसे अर्ग्य देने के बाद भोजन कर सकती हो, बहन खुशी के मारे सीलियों पर चड़ कर चांद को देखती है, उसे अर्ग्य देकर खाना खाने बैठ जाती है, वो पहला टुकड़ा मुह में डालती है तो उसे चीक जाती है, दूसरा टुकड़ा डालती है तो उसमें बाल निकल आता है और जैसे ही तीसरा टुकड़ा मुह में डालने की कोशिश करती है तो उसके पती की मृत्यू का समाचार उसे मिलता है, वो बोखला जाती है, उसकी भावी उसे सच्चाई से अबगत कराती है कि उसके सा करवा चौथ का व्रत गलत तरीके से तूटने के कारण देवता उससे नाराज हो गए हैं और उन्होंने ऐसा किया है। वो एकद्रित करते जाती है। एक साल बाद फिर करवा चौथ का दिन आता है। उसकी सभी भाभियां करवा चौथ का व्रत रखती हैं। जब भावियां उससे आशिरवाद लेने आती हैं तो वो प्रतेक भावी से यम सुई ले लो, पिय सुई दे दो, मुझे भी अपनी जैसी सुहागिन बना दो, ऐसा आग्रा करती है, लेकिन हर बार भावी उसे अगली भावी से आग्रा करने का कह चली जाती है। इस प्रकार जब छटे नंबर की भावी आती है तो करवा उससे भी यही बात दोहराती है। इसे देख करवा उन्हीं जोर से पकड़ लेती है और अपने सुहाग को जिंदा करने के लिए कहती है। करवा का पती तुरंत श्री गनेश श्री गनेश कहता हुआ उठ बैठता है। इस प्रकार प्रभू कृपा से उसकी छोटी भावी के माध्यम से करवा को अपना सुहाग वापस मिल जाता है। करवा चोथ ब्रत कथा का महत्व जाने। करवा चोथ की पूजा तभी पूर्ण मानी जाती है जब पूजा के साथ इस कथा का पाठ किया जाता है। जो स्त्रियां करवा चोथ के दिन पूजन के साथ इस कथा का पाठ करती हैं और चंद्रमा को अर्ग्य देती हैं करवा माता उनके पती को दीरगायू देती हैं और साहोकार की बेटी की ही तरह उनके पती पर भी सदैव भगवान गणपती की कृपा बनी रहती है। करवा चौथ के दिन इस व्रत का एक कैलेंडर सामने रख कर करवा माता का ध्यान करते हुए यदि स्त्रियां इस कथा का पाठ करती हैं और दूसरों को भी कथा सुनाती हैं तो उनका सौभाग्य अखंड बना रहता है उमीद करती हुँ आपको ये करवा चौथ की व्रत कथा अच्छी लगी हो धन्यवाद